Hello my dear friends, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने ही यूट्यूब चैनल में। मैं सुमन जायसवाल आज फिर आपके संग एक नई समस्या को डिस्कस करने वाली हूँ। एक नई समस्या की दवाइयों के बारे में डिस्कस करने वाली हूँ, उसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में डिस्कस करने वाली हूँ। तो जी हाँ, आज की जो समस्या है वो है hydrocele. ठीक है, तो hydrocele क्या होता है? Hydrocele में स्क्रोटल सैक जिसमें टेस्टीज स्टोर होती हैं उसमें फ्लूइड का एक्यूमुलेशन हो जाता है, लिक्विड इकट्ठा होने लगता है, जिसकी वजह से स्क्रोटल सैक और टेस्टीज के आसपास के एरिया में पेन होता है, स्वेलिंग होती है, इन्फ्लेमेशन हो जाता है, यानी लिक्विड इकट्ठा पानी भरने लगता है, जैसे कि आपको पता ही है। तो अगर देखिए आपको इस पे पूरा वीडियो चाहिए तो मैंने hydrocele के ऊपर एक पूरा वीडियो बनाया हुआ है और मैंने यहाँ लिख दिया है कि link for the complete video is given in the description box. तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको hydrocele के वीडियो का पूरा लिंक आपको वहाँ से मिल जाएगा। आज का ये जो वीडियो है वो आपको हम ये बताएंगे कि कौन-कौन सी EFFECTIVE MEDICINES HYDROCELE के ट्रीटमेंट के लिए अवेलेबल हैं। आप वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। तो देखिए, जो पहली मेडिसिन है वो है ओडॉक्सिल। ओडॉक्सिल एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक है। ब्रॉड स्पेक्ट्रम मतलब कि बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को सही कर सकती है। और क्या होता है कि वो ये ओडॉक्सिल उस hydrocele को ठीक करती है जो किसी प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन की वजह से हो रहा है, वहाँ इन्फ्लेमेशन या स्वेलिंग हो गई है या लिक्विड एक्यूमुलेशन हो रहा है। तो देखिए, इसकी जो डोज होती है 500 mg tablet होती है एडल्ट्स में। ठीक है, फिर नेक्स्ट इज द हेट्राजान 100। हेट्राजान 100 क्या होता है दोस्तों कि जो hydrocele पुरुषों में जो hydrocele लिम्फेटिक फाइलेरियासिस की वजह से हुई है, लिम्फेटिक फाइलेरियासिस क्या होता है? लिम्फेटिक फाइलेरियासिस, फाइलेरियासिस जो होता है ये वॉर्म्स या फिर परजीवी पैरासाइट्स की वजह से होता है, उसके इन्फेक्शन से होता है, जिसकी वजह से जेनाइटल्स या बॉडी के अन्य हिस्सों में भी सूजन आ जाती है। तो ऐसे hydrocele जो कि लिम्फेटिक फाइलेरियासिस की वजह से हो रहा है उसको ट्रीट करने के लिए हेट्राजान 100 देते हैं। इसकी 3 टैबलेट डेली देनी पड़ती है। ठीक है, next is the Zerodol SP. तो जीरोडॉल एसपी कैसे हाइड्रोसोल में, hydrocele में काम करती है? देखिए, ये एक सबसे पहली बात तो बता दूं, ये पेन किलर टाइप है। इसमें क्या है, एसाइक्लोफेनाक है, सिरेटोपेप्टाइड्स और पैरासीटामॉल। ये कैसे काम करता है? ये hydrocele में हो रहे पेन को कम करता है, जो स्वेलिंग है उसे कम करता है और इन्फ्लेमेशन को भी कम करता है, जो जलन हो रही होती है। ठीक, नेक्स्ट हमारा जो अगली दवाई है वो है टैक्सीमो। देखिए, अगली दवा के बारे में बात करने से पहले एक बार आपको याद दिला देती हूँ, यूट्यूब पे हमारा एक और चैनल है Ten Directions News के नाम से।
जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रही हूँ, आप प्लीज़ उस उसको भी विज़िट कीजिएगा। इसका लिंक तो है ही, साथ ही साथ दूसरे चैनल का भी लिंक है, आप उसे भी विज़िट कीजिएगा और हमारे दूसरे चैनल को भी सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। टैक्सिम, देखिए टैक्सीमो में सिफिक्सिम होता है। सिफिक्सिम क्या करता है, बैक्टीरिया के सेल वॉल को ही ख़त्म करता है और जब सेल वॉल ख़त्म हो जाएगा तो बैक्टीरिया भी ख़त्म हो जाएगा, यानी बैक्टीरिया को किल कर देगा। अब देखिए इसका जो डोज होता है दो टू हंड्रेड एम जी टैबलेट की डोज इसमें होती है, ठीक है। फिर अगली जो है वो है बेनोसाइड फोर्टी। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बिल्कुल कीजिएगा। देखिए बेनोसिड फोर्टी क्या होता है, ये भी एकदम हेट्राजान हंड्रेड की तरह ही काम करता है, जो कि हेट्राजान हंड्रेड जो कि लिम्फेटिक फाइलेरियासिस वाली केस में काम कर रहा था, ये भी ऐसे ही hydrocele इन्फेक्शन को ठीक करता है जो पैरासाइट की वजह से हुआ हो, ठीक है। इसमें डाई एथाइल कार्बामेजीन होता है जो कि लार्वल और एडल्ट, यानी कि अगर अभी बड़ा इन्फेक्शन पैरासाइट बढ़ गया है या फिर सिर्फ एग्स ही दिए गए हैं तो उस कंडीशन, दोनों कंडीशन की वजह से होने वाले इन्फेक्शन को ये सही करता है, क्योंकि इसमें होता है डाइथाइल कार्बामाजीन, ठीक है। नेक्स्ट जो दवा है वो है एल्ट्रोसिन। देखिए एल्ट्रोसिन क्या करता है, इसमें इरेथ्रोमाइसिन होता है, ठीक। एल्ट्रोसिन में इरेथ्रोमाइसिन होता है जो कि क्या करता है, स्वेलिंग को कम करता है और इन्फ्लेमेशन को ठीक करने का काम करता है, ठीक। और साथ ही साथ अब इसकी डोज की अगर मैं बात करूं तो बड़े लोगों में जो वयस्क होते हैं उनमें फाइव हंड्रेड एम, सॉरी जो बड़े होते हैं यानी कि मोर देन एटीन ईयर्स ओल्ड होते हैं उनमें five hundred M G adult dose है और बच्चों में वही डोज टू फिफ्टी एम जी की होती है। अब देखिए इतनी सारी दवाइयाँ मैंने बताई, खुद से आपको नहीं लेनी है, आपको डॉक्टर से सलाह करनी है, अपने हेल्थ कंडीशन के अकॉर्डिंग दवा लेनी है। बाकी आपको इस लिंक से hydrocele की पूरी जानकारी मिलेगी, कैसे पहचाना जाता है, क्या डायग्नोसिस है, क्या सर्जिकल प्रोसीजर्स अवेलेबल है, सारी बातें। देखिए अगर साइड इफ़ेक्ट्स, भाई इतनी सारी दवा है तो साइड इफ़ेक्ट्स तो ज़रूर होगा। तो साइड इफ़ेक्ट्स की अगर मैं बात करूं तो इन सारी दवाइयों का जो साइड इफ़ेक्ट्स है वो है रैशेस, नौसिया, जी मिचलाना, उल्टी हो सकती है, हेडेक, सिर दर्द हो सकता है, साथ ही साथ पेट में दर्द भी हो सकता है। तो ये इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। इसके अलावा अगर कुछ साइड इफ़ेक्ट्स आते हैं तो आपको डॉक्टर के पास अर्जेंटली जाना चाहिए। और साथ ही साथ अगर ये दवाइयों से नहीं मैनेज होता है फिर लेज़र हाइड्रोसिलेक्टॉमी करनी पड़ती है। लेज़र हाइड्रोसिलेक्टॉमी में मैं बता देती हूँ दोस्तों आपको कि उसमें हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत नहीं होती है, पेशेंट सेम डे में घर जा सकता है और किसी प्रकार का कोई इंसीजन भी नहीं लगता है, ठीक है, कोई चीर फाड़ भी नहीं होती है। तो दोस्तों ये मेरा आज का पूरा वीडियो था जिसमें मैंने hydrocele के लिए EFFECTIVE MEDICINES की जानकारी और उससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में आपको बताने का प्रयत्न किया। अब मैं सुमन जायसवाल आपसे विदा चाहूँगी। वीडियो अच्छा लगा होगा इस उम्मीद के संग।
अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा चैनल पे अगर नए हैं तो, और वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। तो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए अब मैं सुमन जायसवाल आपसे अगले किसी वीडियो में मिलूंगी, नई समस्या के ऊपर बातें करेंगे, नए मेडिसिन का रिव्यू करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच.